नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से एक वैकेंसी के बारे में विस्तृत रूप से जानकारी प्राप्त करने वाले हैं और वह वैकेंसी बिहार स्तर की है। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद समग्र शिक्षा अभियान के तहत बिहार के जिलों में संचालित होने वाले कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में विभिन्न कर्मियों के खाली पद पर नियोजन के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है। उस अधिसूचना में और क्या महत्वपूर्ण बातें अंकित की गई है जिसे जानना अति आवश्यक है। तो एक एक करके हम लोग उसकी जानकारी को प्राप्त करेंगे। इसके लिए हम लोग बोर्ड की सहायता लेते हैं। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय नियोजन सूचना है और इसमें कुल पदों की संख्या जो बताई गई है उस अधिसूचना में स्पष्ट नहीं है, लेकिन लगभग जो इसकी पद की संख्या है वह चार हज़ार से भी अधिक हो सकती है। ऑनलाइन आवेदन जो प्रारंभ होगा, यानी कि लिंक ऑनलाइन के लिए जो लिंक एक्टिव होगा वह पंद्रह बारह दो हज़ार बाईस से, यानी कि पंद्रह दिसंबर से प्रारंभ हो जाएगा और वह अंततः छः जनवरी 2023 तक चलेगा ऑनलाइन की प्रक्रिया। इसमें पद इस प्रकार से निर्धारित है, वार्ड, वार्डन सह शिक्षिका, उसके बाद अंशकालिक शिक्षिका जो कि भाषा से होगा, उसके बाद अंशकालिक शिक्षिका में विज्ञान एवं गणित से भी, सामाजिक विज्ञान से भी होगा। उसके बाद इसका पांचवा पद इस प्रकार से है, लेखापाल सह सहायक, फिर छठा है अनुसेवक और सातवां है चौकीदार जिसे रात्रि प्रहरी भी कह सकते हैं, और उसके बाद आठवां है मुख्य रसोइया और नौवां पद में है सहायक रसोइया। तो इसका जो मानदेय है यह नियोजन स्तर पे बहाली हो रही है, यानी कि इसका कॉन्ट्रैक्ट है अनुबंध स्तर पे। तो मानदेय प्रति माह वार्डन सह शिक्षिका में पंद्रह हज़ार रुपये प्रति माह दिया जाएगा मानदेय। उसके बाद अंशकालिक शिक्षिका भाषा, तो भाषा में हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू कुछ भी हो सकता है, तो इसके लिए तेरह हज़ार रुपया प्रति माह है। फिर उसके बाद अंशकालिक जो शिक्षिका होगी वह विज्ञान एवं गणित की होगी और उसमें भी तेरह हज़ार रुपया मानदेय निर्धारित है। फिर सामाजिक विज्ञान यानी कि सोशल साइंस से जो रिलेटेड शिक्षिका बहाल की जाएगी उसका भी मानदेय तेरह हज़ार रुपया है। फिर लेखापाल सह सहायक यानी कि लेखापाल सह सहायक उसका मानदेय आठ हज़ार पाँच सौ रुपया यानी कि साढ़े आठ हज़ार रुपया प्रति माह है। अनुसेवक के लिए साढ़े छः हज़ार रुपया, फिर चौकीदार और रात्रि प्रहरी के लिए साढ़े छः हज़ार, मुख्य रसोइया के लिए साढ़े छः हज़ार और सहायक रसोइया के लिए छः हज़ार प्रति माह मानदेय निर्धारित है।
तो इसमें ध्यान देने वाली बात है कि चौकीदार और रात्रि प्रहरी, यह जो सात नंबर का पोस्ट है, इसमें महिला और पुरुष दोनों एबल हैं, दोनों भर सकते हैं। उस जो शॉर्ट नोटिस जारी की गई है उसमें स्पष्ट रूप से इस बात की चर्चा की गई है कि चौकीदार और रात्रि प्रहरी के लिए महिला और पुरुष दोनों शामिल हो सकते हैं। उसके बाद इस पद को यदि छोड़ दिया जाए चौकीदार और रात्रि प्रहरी को, तो वार्डन सह शिक्षिका, अंशकालिक शिक्षिका, उसमें भाषा विज्ञान एवं गणित, सामाजिक विज्ञान, लेखापाल सह सहायक, अनुसेवक, उसके बाद मुख्य रसोईया और सहायक रसोईया, तो इसके लिए सिर्फ महिला अभ्यर्थी ही योग्य होंगे, महिला अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकते हैं। पद योग्यता इस प्रकार से है कि अलग-अलग शैक्षणिक योग्यता इसकी होगी, तो अलग-अलग शैक्षणिक योग्यता होगी। उस अधिसूचना में इस बात की अभी चर्चा नहीं की गई है, स्पष्ट नहीं किया गया है। जब लिंक एक्टिव होगा तो निश्चित रूप से उसमें सारी बातें मेंशन की रहेगी। और वेबसाइट इसका इस प्रकार से है, H T T P S slash W W dot B E P C S S A dot in, यानी इसकी सहायता से आप डिटेल जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और इसी की सहायता से आप ऑनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं। तो अब हम लोग उम्र सीमा की बात भी कर लेते हैं। तो उम्र सीमा में 21 से 37 वर्ष पुरुष के लिए निर्धारित किया गया, यानी कि सामान्य कोटि के पुरुष के लिए न्यूनतम उम्र सीमा 21 वर्ष और अधिकतम उम्र सीमा 37 वर्ष है। इसके बाद BC, EBC, general female यानी कि अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग और जनरल महिला कैंडिडेट के लिए अधिकतम उम्र सीमा 40 वर्ष रखा गया है। एससी एसटी अर्थात अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, उसके लिए 42 वर्ष रखा गया है और दिव्यांग अभ्यर्थी के लिए अधिकतम जो उम्र सीमा है उसमें 10 साल की छूट दी जाएगी। इसके बाद पीएच यानी कि दिव्यांग के लिए, दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए 10 वर्ष की छूट दिया गया है। तो इसमें कल्पना कीजिए कि यदि कोई दिव्यांग महिला या पुरुष एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो उसका जो सामान्य स्थिति में 42 वर्ष अधिकतम उम्र सीमा है तो उसमें 10 साल जोड़ करके बावन वर्ष वह यदि उसकी अधिकतम उम्र सीमा हो चुकी है तो वह ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और यह आयु की गणना यानी कि यह जो एज लिमिटेशन दिया हुआ है इसकी गणना एक आठ दो हज़ार बाईस के अनुसार से यानी अकॉर्डिंग टू एक अगस्त 2022 के अनुसार से होगा। उसके बाद हम लोग और भी अन्य बातें पे चर्चा कर लेते हैं। आप देखिएगा जो नोटिफिकेशन जारी की गई है संक्षिप्त अधिसूचना, तो उसमें योग्यता, अनुभव और परीक्षा शुल्क यह क्लियर नहीं किया गया है। तो निश्चित रूप से जब लिंक एक्टिव होगा और इससे संबंधित अन्य अधिसूचना जारी की जाएगी और डिटेल जानकारी जब दी जाएगी तो निश्चित रूप से वहाँ पे योग्यता किस पद के लिए क्या योग्यता रखी गई है और किस पद के लिए क्या फिर परीक्षा शुल्क रखा गया है इत्यादि की चर्चा जरूर की हुई होगी। और वह जब क्लियर होगा तो सारी बातें की जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वेबसाइट की आपको सहायता लेनी होगी। H T T P S slash W W dot B E P C S S A dot in. तो हम लोग इस वीडियो के माध्यम से बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के अंतर्गत जो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से रिलेटेड विभिन्न पद है उससे जो अधिसूचना जारी की गई है ऑनलाइन आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों को, तो इसकी जानकारी प्राप्त करने का प्रयास किए। निश्चित रूप से यह जानकारी आपके लिए ज़रूर लाभ पहुंचाएगा। और जब पंद्रह बारह दो हज़ार बाईस से लिंक एक्टिव होगा तो अन्य जो शेष जानकारियां बच जाती है वह हम आप मेरे पास जब जो ही जानकारी वह आएगी तो आप तक पहुंचाने का मैं ज़रूर प्रयास करूंगा। Thanks for watching, good bye.